मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। So hello everyone, welcome back to I smart study point. तो देखिए आज का वीडियो जो है वो चैप्टर थ्री विद्युत धारा के लिए होगा और आज हम पूरा चैप्टर इसी वीडियो में फिनिश करेंगे। Class 12th Physics के सभी टाइप्स के इस इस चैप्टर के क्वेश्चन देखेंगे आज के इस वीडियो में। और इन क्वेश्चन में से मैंने बहुत सारे क्वेश्चन ऑलरेडी सॉल्व करा दिए हैं, जो बचे हुए मैं अभी सॉल्व करा दूंगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। हम मैंने आपको बताया था, एक बार आपको ध्यान होगा कि मैं चैप्टर वाइज एक सीरीज स्टार्ट करने वाला हूं जिसमें मैं हम लगभग लगभग पंद्रह दिनों में फिजिक्स के सारे चैप्टर देख लेंगे। और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस है आज का, काफ़ी लेट वीडियो आया है बट अब से आपको कंटिन्यू वीडियो मिलेगा। और आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए वीडियो को, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, ठीक है। तो आज का वीडियो क्या है, विद्युत धारा बहुविकल्पीय प्रश्न से हम स्टार्ट करेंगे और लघु उत्तरीय, अति लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय सभी प्रश्न इसमें बताएंगे, ठीक है। दो हज़ार तेईस के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इस चैप्टर से आता है, सभी टाइप के क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछता है, ठीक है। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, विद्युत धारा घनत्व जे तथा अपवाह वेग वीडी में संबंध, ये वीडी है, क्या ये वीडी, वीडी में संबंध है। तो इसमें संबंध क्या होता है, J is equal to N E V D, J is equal to N E upon V D, J is equal to V D E upon N, या फिर J is equal to N E V D का स्क्वायर, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, J is equal to N E V D होता है, आपको ध्यान होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बोल रहा है कि एक बेलनाकार बेलनाकार चालक चालकता की प्रतिरोधकता एवं विशिष्ट चालकता का गुणनफल निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है, तापक्रम पर, तापमान पर, यानी पदार्थ पर, मैटर पर, यानी कि अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल पर, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं, जो उसकी चालकता है वो इन तीनों में से किसी पर भी निर्भर नहीं करती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, देखिए पचास ओम प्रतिरोध के धात्विक तार को खींचकर उसकी लंबाई दो गुनी कर देते हैं। मतलब एक तार है जो कि पचास प्रतिरोध का है, ठीक है, उसकी जो लंबाई है उसे खींचकर दो गुना कर दिया जाता है, तो उसका नया प्रतिरोध क्या होगा। तो इसके लिए देखिए एक फॉर्मूला है, मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। देखिए फॉर्मूला क्या है, R dash is equal to N square और आर, ठीक है। अब देखिए इसमें जो हमें ये वाला दिया हुआ है आर is equal to पचास ओम, तो ये हमें आर is equal to पचास ओम दिया हुआ है, ठीक है। और एन का मान कैसे मिलेगा, एन का मान मिलेगा तार की लंबाई कितनी करी गई है। तो देखिए तार की लंबाई कितनी करी गई है, दो गुनी करी गई है, खींचकर दो गुनी कर देते हैं। अगर दो गुनी कर दी तो तीन गुनी कर दी या चार गुनी कर दी तो एन की वैल्यू वही हो जाएगी। तो दो गुनी कर दी तो एन की वैल्यू कितनी हो गई, दो। और जो नया प्रतिरोध है वो हमने आर डैश मान लिया, तो R dash is equal to N कितना है, दो, तो दो का स्क्वायर इंटू आर कितना है ये वाला जो पचास है, तो पचास, दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार इंटू पचास is equal to कितना हो जाएगा, पचास चौके दो सौ, दो सौ ओम हो जाएगा। नया प्रतिरोध कितना आ जाएगा, दो सौ ओम। तो इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया बात। आगे देखते हैं, समांतर क्रम में जुड़े दस ओम के दो प्रतिरोध, प्रतिरोधों का तुल्य प्रतिरोध है। तो ठीक है, देख लेते हैं इसको भी हम।
तो देखिए R one is equal to दस ओम दिया हुआ है, दो प्रतिरोध है, और R two is equal to भी दस ओम दिया हुआ है। समांतर क्रम का फॉर्मूला क्या होता है? One upon R is equal to one upon R one plus one upon R two, ठीक है। वन अपॉन आर वन कितना है? दस, plus one upon R two भी कितना है? दस, इज इक्वल टू दस जो है एक टाइम आएगा वन टाइम, और one plus one is equal to two upon ten, इससे ये कटेगा टू वन जा वन, दो एकम दो और दो पंजे दस, ठीक है। तो one upon R is equal to कितना जाएगा? वन अपॉन फाइव, तो is equal to R is equal to one upon sorry आज R is equal to five ohm यहाँ से, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा वाला, फोर, तो बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, एक हंड्रेड बाट और दो सौ वोल्ट का बल्ब 110 वोल्ट की सप्लाई से जुड़ा है, बल्ब में व्यय होने की शक्ति होगी, ठीक है। ये भी मैंने आपको करा दिया, देख लीजिएगा इसको भी पहले से, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर आप इसका आंसर मुझे बताइए कौन सा होगा, ठीक है। आप लोग इसका आंसर मुझे कमेंट करेंगे, ठीक है। आप भी तो कुछ करिए, हम तो कराई देंगे, अगर नहीं मिले तो मुझे बताइएगा जरूर कमेंट सेक्शन में कि सर मिला नहीं, ठीक है, मैं आपको कराऊंगा फिर, ठीक है, क्योंकि हमारा तो फर्ज आपको कराना, ठीक है। इसका कमेंट में आंसर करिए सबके सब, ठीक है, और फॉर्मूले के साथ करिएगा, ठीक है। आगे देखते हैं, अब हम अति लघु उत्तरीय प्रश्न देखते हैं, ठीक है। अति लघु उत्तरीय प्रश्न क्या होते हैं? विशिष्ट चालकता के लिए सूत्र एवं मात्रक लिखिए। तो विशिष्ट चालकता क्या होती है, उसके लिए सूत्र और मात्रक आपको लिखना है, ठीक है। आगे क्या कह रहा है, ठीक है, आगे देख लेते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। मैं आपको चलिए बता ही देता हूँ फिर भी इसका विशिष्ट चालकता के लिए सूत्र एवं मात्रक। तो देखिए विशिष्ट चालकता जो होती है वो क्या होती है, sigma is equal to one upon rho, ठीक है, वन अपॉन रो विशिष्ट चालक, चालकता का ये सूत्र हो गया, ठीक है। अब, अब हमें मात्रक लिखना है, ठीक है, सूत्र और मात्रक लिखना है। मात्रक क्या होता है, मात्रक आपको बताना है। तो मात्रक देखिए इसका जो रो का मात्र, रो जो, ये जो रो होता है आपका रो, ये विशिष्ट प्रतिरोध होता है। क्या? विशिष्ट प्रतिरोध, अभी आपको ऊपर बताया था मैंने, ठीक है, विशिष्ट प्रतिरोध। इसका मात्रक क्या होता है, इसका मात्रक होता है महोमीटर, ठीक है, महोमीटर क्या होता है, महोमीटर। तो यहाँ से इसका मात्रक हो जाएगा महोमीटर, महोमीटर। अब जब मुझे इसका मात्रक निकालना है विशिष्ट चालकता सिग्मा का, तो ये ऊपर चला जाएगा, तो मात्रक क्या हो जाएगा, महोमीटर इनवर्स, ठीक है। तो विशिष्ट चालकता का सूत्र आपका ये हो जाएगा, इसे विशिष्ट चालकता को सिग्मा से दिखाते हैं, और इसका सूत्र आपका ये हो जाएगा, और जो मात्रक हो जाएगा वो हो जाएगा महोमीटर इनवर्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, सातवें पे देखते हैं, सातवां क्वेश्चन क्या है हमारा। तांबे के एक तार जिसकी अनुप्रस्थ काट two into ten to the power minus six metre square है, इसमें थ्री पॉइंट टू एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, तार में प्रवाहित धारा घनत्व का मान निकालना है आपको, ठीक है। तो देख लेते हैं भाई कितना दिया हुआ है, ठीक है, बहुत आसान है। तो देखिए धारा घनत्व का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, J is equal to I upon A, ठीक है, J is equal to I upon A. यहाँ पे हमें आई की वैल्यू गिवन है थ्री पॉइंट टू एम्पियर, तो यहाँ पे आई की वैल्यू रख देंगे थ्री पॉइंट टू, और यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी दी हुई है, two into ten to the power minus six metre square, तो यहाँ पे जाएगा two into ten to the power minus six, इससे ये काट देंगे तो वन पॉइंट सिक्स आ जाएगा, तो वन पॉइंट सिक्स इंटू ये ऊपर जाएगा तो ten to the power six, ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा यहाँ से, ठीक है। मैंने सारे क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ न्यूमेरिकल के साथ साथ, ठीक है। विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक एवं बीमा लिखिए। तो विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक आप खुद निकाल लेंगे, मैंने अभी यहाँ पे आपको बताया था ये।
ठीक है, यहाँ से खुद निकाल लीजिएगा इसको अब, ठीक है। आगे अगला देखते हैं, एक हज़ार वाट वाट और 250 वोल्ट के हीटर के तार का नया प्रतिरोध ज्ञात करो। तो इसका नया प्रतिरोध आप लोग कैसे ज्ञात करोगे, ठीक है। तो देखिए हमें जो है ये एक हज़ार बाट, बाट किसका मात्रा होता है, शक्ति का, और शक्ति को किससे दिखाते हैं हम, पी से। तो पी की वैल्यू कितनी दी हुई है, पी की वैल्यू दी हुई है एक हज़ार बाट, ठीक है। और हमें भी की वैल्यू दे रखी है दो सौ पचास वोल्ट, भी की वैल्यू कितनी दी हुई है हमें दो सौ पचास वोल्ट, ठीक है, 250 वोल्ट दी हुई है हमें। हमें निकालना क्या है, तार का पर, नया प्रतिरोध निकालना। नया प्रतिरोध कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए फॉर्मूला होता है R is equal to V square upon V square upon P. P की वैल्यू हमारे पास ये है और वी की वैल्यू ये है, इसका स्क्वायर कर देंगे, आंसर इजीली हमारा आ जाएगा, ठीक है। बहुत आसान है भाई, इसमें तो कुछ भी नहीं करना, वी का मान ये दिया हुआ है यहाँ पुट कर देना और पी का मान यहाँ डिवाइड कर देना, आंसर आपका आ जाएगा, कुछ भी नहीं रखा इसमें तो। ऐसे दो पदार्थों के नाम लिखिए जिस जिनकी प्रतिरोधकता ताप बढ़ाने पर घटती है, यानी कि अगर उनका हम ताप बढ़ाएंगे तो जो उनकी प्रतिरोधकता होगी वो घटेगी। तो ऐसे दो पदार्थ कौन से होते हैं, जर्मेनियम और सिलिकॉन। कौन कौन से, जर्मेनियम और सिलिकॉन। आगे देखते हैं, दस क्वेश्चन हमने देख लिए इसके, ठीक है। आगे देखते हैं आगे और क्या क्या है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध से आप क्या समझते हैं, तो सेल के आंतरिक प्रतिरोध की डेफिनेशन आपको बता देनी, परिभाषा आपको बता देनी, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या मैंने करा रखा है सॉल्व वाला क्वेश्चन। धारा घनत्व से आप क्या समझते हैं, धारा घनत्व भी आपको मैंने फॉर्मूला पीछे लिखा था, धारा घनत्व का J equal to I upon A, वहां से आप परिभाषा बनाकर लिख दीजिएगा, ठीक है। इसका मात्रक वहीं से निकाल लीजिएगा, और बीमा और तथा सूत्र। देखिए मैंने आपको J is equal to I upon A बताया था, धारा घनत्व आई का मात्रक होता है एम्पियर, एम्पियर होता है, और ए क्षेत्रफल होता है, क्षेत्रफल का मात्रा होता है मीटर स्क्वायर, तो एम्पियर मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। बहुत आसान है भाई, कुछ भी करे कुछ भी निकाल लोगे तुम, एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर हो जाएगा, कुछ रखा थोड़ा हलवा है बिल्कुल ये तो। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, सिद्ध कीजिए कि J is equal to sigma E। तो ये आपको प्रूफ करना है J is equal to sigma E, जहां पे जो E है वो चालक का विद्युत क्षेत्र है और J जो है वो धारा घनत्व है और सिग्मा जो विशिष्ट चालकता है, अभी पीछे पढ़ चुके हैं हम, ठीक है। चौदहवां क्वेश्चन है, किसी धारावाहिक चालक में धारा घनत्व जे तथा अनुगमन वेग बी डी में संबंध स्थापित कीजिए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन भाई, संबंध आपको रिलेशन फाइंड कर देना, मैंने कराया हुआ है। विशिष्ट प्रतिरोध की परिभाषा भी लिखी है, तो अभी पीछे आई फॉर्मूला हमने पढ़ा था, वहां से फॉर्मूले से आप परिभाषा बना दीजिए, ठीक है। फॉर्मूले से परिभाषा बनाना बहुत आसान होता है, कोई भी बना सकता है और आपकी परिभाषा बिल्कुल करेक्ट मानी जाएगी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन वेग से आप क्या समझते हैं, मैंने बनाया हुआ है वीडियो इस पर। इलेक्ट्रॉन अनुगमन वेग के सिद्धांत द्वारा ओम के नियम का निगमन कीजिए। बस मैंने इतना बनाया था कि मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन वेग से आप क्या समझते हैं, इतना तो मैंने बना दिया। ओम के नियम का निगमन मैं आपको जल्दी बनाने वाला हूँ, जल्दी आपको करा दूंगा, ठीक है। तो बाकी सारे क्वेश्चन हमने ऊपर देख लिए हैं, ठीक है। विद्युत परिपथ के लिए किरचॉफ के नियमों का उल्लेख कीजिए तथा उनको परिपथ बनाकर समझाइए। तो बहुत आसान है कि किन्हीं एक बिंदु पर मिलने वाली समस्त विद्युत धारा को बीजगणितीय योग बराबर जीरो होता है। एक संधि का नियम होता है, एक बंधुबाज का नियम होता है। दोनों नियम को आपको डिफाइन कर देना है यहाँ पे, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हर बार पूछा भी जाता है। ये दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है सारे के सारे। व्हीट स्टोन परिबद्ध चित्र बना खींचकर उसकी साम्यावस्था का प्रतिबंध ज्ञात निकालिए। तो P upon Q is equal to R upon S क्या होता है? P upon Q is equal to R upon S, ये आपको प्रूव करना है व्हीट स्टोन सेतु में, ठीक है। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, एक मीटर सेतु होता है वो आगे की बात है। तो ये 18 क्वेश्चन थे जो कि इस पूरे चैप्टर को हमने फिनिश कर दिया 18 क्वेश्चन में। अगर ये 18 क्वेश्चन आप लोग कर लेते हो तो आपको 80 या 90 परसेंट लाने से कोई नहीं रोक सकता, मैं आपको गारंटी देता हूँ, ठीक है। बाकी सभी वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाके देख लीजिए। प्लेलिस्ट बनी हुई है चैप्टर वाइज, सब्जेक्ट वाइज भी बनी हुई है। Telegram ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे पीडीएफ में आपको मिलता रहता है। और Instragram का लिंक भी जाके फॉलो कीजिए, वहाँ पे भी आप हमसे कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।